हेलो एवरिवन आज का हमारा पार्ट है लहासा की और और यह पार्ट लिखा है राहुल संक्रतैने राहुल जी की यह प्रथम तिबबत यात्रा थी जो उन्होंने 1939 से 30 में नेपाल के रास्ते से होकर के की थी यानि की जब वो जा रहे थे तो रास्ते में नेपाल उस समय उनके बीच में आया था उस समय भार्तियों को तिबबत यात्रा की अनुमती नहीं दी जाती थी इसलिए वह भिखमंगे के रूप में छुप करके वहां तिबबत गए थे और यह यात्रा उन्होंने तिबबत की राजधानी लहासा की और जो रास्ते जाते थे रास्ते बहुत ही दुरगम होते थे और उन दुरगम रास्तों का इन्होंने अपने इस पार्ट में बहुत ही रोचकता से वर्नन किया है बहुत सुन्दर तरीके से उन्होंने इन रास्तों का वर्णन किया है जब राहूल जी ने यह यात्रा की तब फ्री क्लिंग पॉंग का मार्ग नहीं खुला गया था इसलिए भारत की वस्तुएं नेपाल होकर ही तिबबत जाती थी इसे सैनिक और व्यापारिक रास्ता भी कहा जाता था क्यों कहा जाता था सैनिक और व्यापारिक रास्ता क्योंकि एक तो व्यापारिक वस्तुएं वहां से उकर के जाती थी नेपाल से दूसरा रास्ते में स्थान स्थान पर चीनी सेना की चोकियां और किले बने हुए थे जिन में चीनी पल्टन के सैनिक रहते थे यानि कि चीनी सेना के सैनिक उसमें रहते थे किन्तु अभी की बात करें तो वे सब किले या दुर्ग जो हैं वो अब गिर चुके हैं और उन गिरे हुए दूर्गों में किसान रहते हैं मार्ग में उन्होंने अनेक कठीनाईयां देखी और वह बताते हैं कि वहाँ पर किसी भी प्रकार का जाती गत भेदभाव नहीं पाया जाता है और ना ही वहाँ की महिलाएं पर्दा करती है यानि कि वहां की महिलाएं आने जाने वाले लोगों से गुंगट नहीं निकालती हैं और वह बिना किसी संकोच के उन्हें मेमानों को खाना बना करके देंगी चाए बना करके देंगी और यात्रियों की खूब सेवा करती हैं जो चीनी किला था सेनिकों ने जिसे छोड़ दिया था चाय पीने के बाद लेखक आगे बढ़ा तो उन्होंने राहदारी दी राहदारी क्या होती है राह से गुजरने पर दिया जाने वाला कर उस समय पर यह एक ऐसा कर होता था जो आप जिस रास्ते से जैसे अभी टॉस होत क्याmost था राहदारी नाम से जो उन्हें देना पड़ता था उसी दिन वे थोंगला के पहले के अंतिमगाउं में पहुंच गए जब तो वहां उन्हें सुमती जो उनके ज़ान पहचानKN के हैं वो मिलते हैं विख्मंगे के वेश में होने पर भी उन्हें रहने के लिए अच्छी जगह मिल जाती है लेखक पांच बार साल बाद यहां पर इसी एक्यात्री के रूप में पहले भी बहा गया था यानि कि अब पांच साल बाद दुबारा इसी स्थान की यात्रा कर रहा है किन्तों जब पहली बार आया था तो उसे किसी टेटी ने भी अच्छी जगए देख़क को एक सबसे खतरनाँक रास्ता जो है उस रास्ते का नाम है टांडान थोंगला पर करना था और तिबत का सबसे खतरनाथ स्थान डांडे है यहां दूर-दूर तक मार के दोनूं और कोई भी गाव नहीं है यानि कि रास्ता बिल्कुल बीहड है, सुनसान है और इसी लिए वहाँ पर डाकों ने अपनी रहने की जगह बना ली है ऐसे स्थान पर खून की कोई परवा नहीं किये जाती अगर किसी की हत्या भी हो जाए तो सरकार इस ओर कोई भी ध्यान नहीं देती अथियार का कानून ना होने के कारण वहाँ लाठी की तरह लोग पिस्तोल और बंदूग साथ में रखते थे और इस मार्ग पर अनेक हून भी हो चुके थे लेकिन लेखक ने कोई परवा नहीं की क्योंकि वह क्यों नहीं की उसने परवा क्योंकि वह भीकमंगे के वेश में था पाठ को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता देती हूं कि अगर आपको इससे सम्मंदित कोई भी प्रेश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछे और अगर आपको इससे सम्मंदित कोई जान करी है तो वह भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं अगला पढ़ाव जो था लेखक का वह 16-17 किलोमीटर दूर था और लेखक का जो सायक था उसने यह कहा कि दो घोडे साथ में हो तो हम अच्छे से इस रास्ते से पार जा सकते हैं और अगले दिन वो दोनों दो घोडों पर सवार हो करके चलते हैं दोपहर तक डांडे गाव तक जा पहुँचे वहां हजारों मेल तक पहाड ही पहाड दिखाई दे रहे थे और पहाड कैसे थे जिन पर विल्कुल भी पेड़ पोधे लगे वे नहीं थे जो वहां का सबसे उचा स्थान था उसे देवता का स्थान कहते हैं और वहां पर पत्थरों के धेर थे जानवर के सींग पड़े हुए थे और रंग विरंगे कपड़ों से जाडियों को सजाया हुआ था यनि कि कुछ कपड़े जाडियों पर सजा दिये गए थे लेखक के साथ कुछ और लोग भी थे यनि कि घुड सवार भी थे जो घोड़े की सवारी कर रहे थे अब चड़ाई जो थी वो थोड़ी कम रह गई थी लेकिन उतर ना था उन्हें नीचे की तरफ लेखक का घोड़ा जो था वो बहुत ही सुस्त हो गया था थोड़ा वो ठक गया था इसलिए लेखक अन्य सवारों से पीछे रह गया यानि कि अब वह रास्ता थोड़ा भटक गया क्योंकि उसका घोड़ा थोड़ा थक गया था बड़ा धीरे धीरे सा चल रहा था तो आगे जब वो चल रहे थे तो उन्हें रास्ते में दो रास्ते दिखे दो रास्ते में से एक जो सही था उस पर लोग चले गए और गलत रास्ते पर लेखक चल पड़ा एक डेड़ मील जाकर के उसे पता चला कि वह तो गलत रास्ते पर जा रहा है उसने वापस मुड़ करके सही रास्ता लिया तो गाउं से एक मिल की दूरी पर लेखक सुमती से चार-पाँच बजे शाम को मिल जाता है सुमती इस पर बड़ा गुस्सा हो जाता है कि तुम कहां चले गए थे किन्तु लेखक ने घोड़े की धीमी गती का बहाना बना करके उसे शांत कर दिया बाद में जब वो लंकौर पहुंसते हैं तो वे एक अच्छी जगे पर ठहरते हैं वहाँ पर उन्होंने चाय और सत्तु खाया सत्तु क्या होता है भुना हुआ आटा होता है चन्ने को भून करके पीस दिया जाता है उसे चाय के साथ वहाँ पर खाया जाता है पहाड़ी क्षेत्रों में पहाड़ी क्षेत्रों में जब यात्री यात्रा करते हैं या गाम पर जाते हैं तो सत्तो और चाय खा करके जाते हैं जिसे उन्हें रास्ते में कमजोरी महसूस ना हो रात को गर्मा गर्म थुकपा भी मिला लेखक तिंगरी के विशाल मैदान में पहुँच गया बड़ा मैदान था विशाल जो पहाड़ों से घिरा हुआ टापू लग रहा था पहाड कैसे लग रहे थे जिसे पहाडों का कतोरसा बन जाता है उसके भी तर एक टापू होता है वह पहाड दिखाई दे रहा था एक उसमें छोटी सी पहाड़ी भी उन्हें दिखी उसी पहाड़ी पर उसी पहाड़ी का नाम तिंगरी समाधी गिरी था और वहाँ पर सुमती के यजमान रहते थे जिनके पास सुमती को जाना था किन्तु लेखक ने उसे जाने की आज्या नहीं दी लेखक उसे मना करता रहा हाँ यह था कि जिस गाउं में वो रुके थे उसी गाउं के यजमानों में वह गंडे बाढ़ सकता था सुमती ने यह बात स्विकार कर ली सुमती मान गया दूसरे दिन उन्हें कोई भार्ड होने वाला नहीं मिला भरिया होता है जिसे भार्डोने वाला कहते हैं तो जो यात्रा करते हैं पाड़िक्षेत्रों में वो अपने साथ एक व्यक्ति रखते हैं जो उनका सामान उठा सके और इस तरह से वे सुबह आगे चल दिये तिबबत में 10-11 जब बच जाते हैं यह तिबबत का ऐसा ही मश्म होता है तो वे दो बजे तक शूरज के और मौ करके । चलते रहे और उन्हें तेज दूप मत्से पर बहुत तेज धूप जलती लग रही थी जल रहा है मांत हैसा लग रहा था तिब्बत की जो जमीन है वह हैं बहुत छोटे-छोटे बड़े-बड़े जमीनदारों में बटी हुई है और हर जमीनदार जो है अपनी खेती खुद करवाता है किसी को लगा करके मजदूरों को जिसके लिए वहाँ पर मजदूर भी मिल जाते है जो खेती का प्रबंद होता है उसे किसी भिख्षुक के द्वारा कराया जाता है और भिख्षुक जो होता है वहाँ पर राजासिक कम नहीं होता है सुमती के यजमान शेकर की खेती का मुखिया भिख्षु जो था वो बहुत ही अच्छा इंसान था तो वह लेखक के विखारी के वेश में होने के बावजुद भी उसको बहुत अच्छे से स्वागत करता है और उसके साथ बहुत ही प्रेम पूर्वक व्यवार करता है और वह जो भिक्षुक होता है उन्हें एक मंदिर में ठहरा देता है इस मंदिर में बुद्वचन अनुवाद की हस्त लिखित 103 पोथियां रखी हुई थी हस्त लिखित पोथियां किसे कहते हैं जो बुक्स हाथ से लिखी हुई होती है और उन्हें एक रस्ची पे बांध करके रखा पोथी बना दी जाती है बांध करके जब एक बुक का रूप दे दिया जाता है तो उस प्रकार की बुक्स जो थी वह पर 103 थी जो हाथ से लिखी हुई थी और वे मोटे और अच्छे कागज पर लिखी गई थी इसी कारण से एक एक बुक का वजन जो था 15-15 किलो के लगभग था लेखक उन्हें पढ़ने में लग गया और सुमती दूसरे दिन यजमानों से मिल करके लोट आया तिंगरी गाउं वहां से दूर नहीं था इस प्रकार से उन्होंने अपना अपना सामान पीट पर लागा और अपने मार्ग पर चल दिये इस प्रकार से यह है राहुल संकरत्यायन की तिबबत यात्रा का वर्नन करता है